सो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme के 12 Plus 5G फोन में incoming call light and notification light setting के बारे में। अगर आप लोग के पास Realme 12 Plus 5G phone है, अगर आप लोग अपने फोन के सेटिंग के अंदर से कोई भी Incoming call light को सेट करना चाहते हो, जैसे कि इस तरीके का होता है, अब मैं यहाँ पर कॉल करके दिखाता हूँ तो यहाँ पर Incoming call light आपको दिख रही होगी स्क्रीन पर, इस प्रकार का लग रहा है। अब आपके पास कॉल आएगा तो इस तरीके का लाइटिंग वर्क करेगी जब भी आपके पास कोई बंदा कॉल करेगा। तो अब यहाँ पर अगर आप लोग सेट करने जाते हो अपने फोन पे तो सेट नहीं कर पाते हो, आपके फोन के सेटिंग के अंदर ये फीचर्स देखने को नहीं मिलता है, जो कि एक Edge lighting का ऑप्शन मिलता है। ये आपका कहां पर काम करता है मैं इसके बारे में भी बता दूंगा। तो यहाँ पर आप लोग incoming call light and notification light को सेट कर सकते हो ताकि आपके पास कोई भी कॉल करेगा तो Incoming call light यहाँ पर जो कि वर्क करेगा स्क्रीन के चारों तरफ। तो फाइनली दोस्तों इसी के बारे में डिटेल के साथ बताने वाले, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो चलते हैं स्क्रीन पर और आप लोग को चलकर बता देते हैं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों अगर आप लोग Realme का 12 Plus 5G phone use करो, इस फोन में अगर आप लोग Incoming call light को सेट करना चाहते हो ताकि आपके पास कोई बंदा कॉल करे तो Incoming call light चारों स्क्रीन की तरफ जलेगा। यहां पर मैं आपको दिखा दिया हूं जो कि आपको सेट करना कैसे है। पहले हम सेटिंग के चलते सेटिंग के अंदर चलकर आपको बताते हैं। और सेटिंग के अंदर आने के बाद दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस मिल जाएगा। यहां पर आपको मिल जाता है एक option wallpaper style. Wallpaper style पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे इस पे क्लिक करते हो यहाँ पर आपको इस तरीके का इंटरफेस मिल जाता है। अब यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है Edge lighting का। Edge lighting पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको तीन कलर का लाइटिंग देखने को मिल जाता है। ये काम करता है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे जब आपका क्लॉक लॉक होता है स्क्रीन, तो यहाँ पर आपका ये वर्क करता है, आपके इनकमिंग कॉल पे काम नहीं करता। तो इसे कैसे आप लोग को सेट करना है मैं आपको बताने वाला हूं। तो सेट करने के लिए फाइनली दोस्तों आपको प्ले स्टोर के अंदर आना है और प्ले स्टोर के अंदर आने के बाद सर्च बार पे आपको लिखना है यहाँ पर नोटिफिकेशन एज लाइट। तो मैं लिख लेता हूं यहाँ पर सर्च, सर्च पे नोटिफिकेशन एज लाइट यहाँ पर लिख लेता हूं। तो मैं यहाँ पर नोटिफिकेशन एज लाइट को लिख लिया है और इस तरीके का हमारे पास आ जाता है। और यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको एक ऐप मिल जाएगा, उस ऐप को मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप जाकर डाउनलोड कर लेना। और मैं यहाँ पर बता भी देता हूं आप लोगों को। तो यहाँ पर आपको ऐप मिल जाएगा, यहाँ पर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। ये वाला ऐप है जो कि देखने में इस तरीके का edge lighting edge colour note यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ये वाला ऐप को आपको डाउनलोड करना। मैं अनइंस्टॉल करके फिर से इसे डाउनलोड पे लगा देता हूं ताकि मेरे फोन में फिर से डाउनलोड होकर और आप लोग को बढ़िया से इसमें बता सकूं। तो यहाँ पर मेरे फोन में डाउनलोड हो रहा है और ऐप का रेटिंग की बात करता हूं, यहाँ पर तो यहाँ पर आपको 4.6 का रेटिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। थ्री एमबी का डाउनलोड ऐप है और यहाँ पर डाउनलोडिंग 50 के है, तो अच्छी खासी वर्किंग ऐप है। मैं खुद अपने फोन में यूज करता हूँ, आप भी अपने Realme के Realme 12 Plus 5g phone में यूज कर सकते हो। तो ये हमारे फोन में डाउनलोड हो चुका है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जो कि डाउनलोड हो चुका है, इंस्टॉल हो रहा है। तो इंस्टॉल होने के बाद हम इसे ओपन करेंगे और इनेबल करके आपको बता देंगे। तो यहाँ पर हम इनेबल करने वाले हैं इसे ओपन करके। ओपन करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, वेट करना है। ओपन होने के बाद आपके पास एक ऐड आएगा, ऐड को आपको स्किप कर लेना है यहाँ से। अब मैं यहाँ से स्किप करके दिखा देता हूँ आप लोगों को, इस तरीके से स्किप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक्टिवेट करना है और कंटिन्यू क्लिक करके, और फर्स्ट नंबर आपको Edge lighting का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे आपको अलाउ को परमिशन देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर पे इनेबल का ऑप्शन मिलेगा, लिखा गया डिस्प्ले इनकमिंग इफेक्ट, इनेबल का ऑप्शन, इसे इनेबल करके ओके पे क्लिक करोगे, ऐसे ही आपको ऐप मिल जाएगा। यहाँ पर सर्च करेगा यहाँ पर, तो क्या करना है दोस्तों, नीचे आपको स्क्रॉल करना है और उस ऐप को ढूंढ लेना है, इस वाले ऐप को डाउनलोड ऑन करना है यहाँ से और बैक कर देना है। बैक करने के बाद दोस्तों फिर से अलाउ पे क्लिक करके एंड इस यहाँ पर डिस्प्ले इनकमिंग कॉल्स को ऑन करना है, ओके पे क्लिक करना है। फिर से आपको इस वाले ऐप को ओपन करके ऑन करके अलाउ पे क्लिक करके बैक कर देना है। अब यहाँ से आपको बैक करने के बाद आपको इन दोनों वाले ऑप्शन को इनेबल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन इफेक्ट पे क्लिक करना है और ऐप को परमिशन दे देना है। जिस ऐप पे आपको लाइट वर्क कराना है उस ऐप को परमिशन दे देना है। तो मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए अपने हिसाब से कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से कर लेना। तो फेसबुक हो गया और दोस्तों यहाँ पर ईमेल हो गया, उसके बाद दोस्तों इंस्टाग्राम हो गया, यहाँ पर हमारा मैसेज ऐप हो गया, म्यूजिक प्ले हो गया, डायलर हो गया, जो कि यहाँ पर आप लोग को डायलर को भी मैं परमिशन दे दिया हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर यहाँ से बैक कर लेना आप लोगों को। बैक करने के बाद फाइनली दोस्तों यहाँ पर आपको गैलेक्सी या फ्लेक्सी का ऑप्शन है, तो आप लोग अपने हिसाब से कस्टमाइज कर लेना। उसके बाद कलर को मिक्सिंग कर लेना है, यहाँ पर आपको साइज को थोड़ा फास्ट कर लेना है, बेटर तरीके से कस्टमाइज कर लेना है। यहाँ पर आपको कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको साइज को कस्टमाइज कर लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको मिल जाता है फास्ट का ऑप्शन, यहाँ पर 10 सेकेंड भी रख लेना है, 10 सेकेंड आपको बेटर है। यहाँ पर आपको मैक्सिमम लास्ट यहाँ पर लेटेस्ट कर लेना है, यहाँ पर आपको साइज को मोटा भी करने का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप लोग कस्टमाइज कर लेना इस तरीके से। इस तरीके से आप लोग को कस्टमाइज कर लेना और ये फास्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्या होता है कि आपका लाइटिंग सेट हो जाता है। जब भी आपके पास कोई बंदा कॉल करेगा तो Incoming call light पे ये लाइट वर्क करेगी, जो कि मैंने आप लोग को दिखा दिया है। और इस तरीके से आप लोग को इनेबल कर लेना है, ज्यादा कुछ नहीं। यहाँ पर गैलेक्सी वाला इस तरीके मिल जाता है, लेकिन फ्लेक्सी वाले में आपको थोड़ा फास्ट नहीं रखना है, इस तरीके से कस्टमाइज करना है ताकि देखने में इंटरेस्टिंग लगे और जब भी आपके पास कॉल आए तो आपका लाइट वर्क करे। और इससे इससे थोड़ा पतला भी कर लेना है, जो कि आपको मीडियम साइज में कर लेना है ताकि देखने में इंटरेस्टिंग लगे। अब इस चीज मैंने सेट कर ली है। अब यहाँ से आपको कुछ नहीं करना, बैक कर लेना है। अब बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आपके पास कोई बंदा कॉल करता है तब भी काम करेगा। अब जैसे कि यहाँ पर हम म्यूजिक प्ले पे जाते हैं तो म्यूजिक प्ले को ओपन करते हैं और यहाँ पर हमारा म्यूजिक प्ले ऐप ओपन हो जाता है। उसके बाद हम इसके अंदर कोई भी गाना को प्ले करके दिखाते हैं, देख सकते हो यहाँ पर लाइटिंग वर्क कर रही है, यहाँ पर आपको दिख रही होगी, आपको साफ साफ दिख रही होगी इस तरीके से।
तो इस तरीके से लाइटिंग वर्क करेगी, डीपर करेगा। एंड इसी तरीके से अगर आपके पास कोई बंदा कॉल करता है तो यहाँ पर कॉल करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार फिर से, ताकि आप लोग को समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर मेरा लाइटिंग बंद होने के बाद कुछ सेकेंड के बाद आपका लाइटिंग ये वर्क करना बंद कर देगा। तो यहाँ पर आपको फिर से कॉल करके दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पर कॉल को लगा दिया और यहाँ पर लाइटिंग आपको दिख रही होगी स्क्रीन पर, आपको साफ साफ दिख रही होगी, वर्क नहीं कर रही है। लेकिन जब भी आपके पास ये तरीके कॉल आएगा तो यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ एक बार फिर से मैं कॉल करके, यहाँ पर मैंने कॉल करके एक बार फिर से दिखा देता हूँ आप लोग को ताकि समझ में आ जाएगा। यहाँ पर मैंने कॉल कर लिया है और लाइटिंग आप लोग को दिख रहा होगा स्क्रीन पर, यहाँ पर लाइटिंग आपको दिख रही होगी। इस तरीके की लाइटिंग आपको मिलेगी एंड जब भी आपके पास कॉल आएगा। अगर आप लोग यहाँ पर ओ डायलर यूज करो Realme का तब भी आपको देखने को मिलेगा। अगर आप लोग गूगल डायलर यूज करो तब भी आपको Incoming call light यहाँ पर आपको शो करेगा। बेटर तरीके से आप लोग जाकर अपने Realme के 12 Plus 5g फोन में इसे इनेबल कर सकते हो। एंड इनेबल करने के बाद आपके मैसेज आते हैं या कॉल आते हैं सभी पे आपका लाइट वर्क करने वाला है, incoming call light and notification light. तो फाइनली अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के एंड प्रेस करना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाबा दोस्तों।